हेलो दोस्तों, मेरा नाम तरुण दा, मेरा चैनल vanasapati DaDa, जिस चैनल के माध्यम से मैं रोज एक नया वनस्पति के बारे में जानकारी देता हूं आप लोग के। जो वनस्पति चैनल का एक ही उद्देश्य है, जो आपका घर के आसपास में है, अगल-बगल में है, खेत में है, गार्डन में है, जिसका बेनिफिट आपको पता है, लेकिन उसको कैसे यूज करना चाहिए, कैसे प्रयोग में लेना चाहिए, कैसे सेवन करना चाहिए, उसका कभी-कभी प्रॉब्लम हो जाता है। हमारा उद्देश्य यही है, जो वनस्पति आपका घर के आसपास में है उसको कैसे बेनिफिट मिलता है, कैसे आप उसको यूज सेवन करें तो आपका शरीर के लिए वो फायदेमंद है। इसी चीज़ की जानकारी देना मेरा वनस्पति चैनल का एकमात्र उद्देश्य है। आज का जो टॉपिक है उसी वनस्पति के ऊपर है, जिसका नाम है टोमेटो, टमाटर, टमाटो। अलग-अलग जगह में अलग-अलग नाम से किया जाता है। एक्चुअली ये एक पकवान बस सब्जी जातीय पदार्थ है, जो सब्जी में इसको यूज किया जाता है, सलाद में यूज किया जाता है, सूप बनाने के लिए यूज किया जाता है, चटनी बनाने के लिए यूज किया जाता है, ब्यूटी स्किन क्रीम जो होता है ब्यूटी के लिए, उससे भी बहुत मात्रा में यूज किया जाता है। ये अभी दोस्तों मैं एक टमाटो का खेत में बैठा हूँ। यहाँ हरा कलर का सभी टमाटो है, अभी सही ढंग से पका नहीं है। ये मैं अभी बैठा हूँ और मैं आपको इसके बारे में जानकारी देना चाहता हूँ। टमाटो जो है वो 2 से 3 फीट का होता है और ये सीजनेबल होता है, लेकिन दोस्तों आजकल साल भर तक टमाटो मिलता रहता है। खेती के ऊपर साल भर तक आपको दिखेगा। इसमें जो प्रजाति का बात करें, 7 से 8 प्रजाति का टमाटो होता है, जो मैं एक के बाद एक बताने बताऊं। रेड बैपटेक, रेड बैपटेक जो है टोटली रेड कलर में होता है, जो हाइब्रिड होता है। ये जो आपके सामने दिख रहा है ये रेड बैपटेक, मतलब इसका जो आउटर कवर है जब हेवी कड़क होता है, बहुत टाइट होता है, उसको रेड, रेड बैपटेक कहता है। और दूसरा नंबर होता है ग्रीन। ग्रीन मतलब ये है देसी, जिसको हम सीधा बात में बोले तो देसी। इसका जो छिलका जो दिख रहा है आपके सामने, ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, ये ज़्यादा दिन तक नहीं टिका रहता है। जैसा एक वाला जो आपको दिखा रहा हूँ, इस आप 15 दिन तक ऐसा ओपन जगह में बिना फ्रिज में भी, बिना फ्रीजिंग पे रख दीजिए तो भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन ये वाला जो पोर्शन दिखा रहा हूँ ये देसी है, ये देसी ज़्यादा दिन नहीं रहता है। ये आपके सामने ये हाइब्रिड है, ग्रीन, चेरी, कॉकटेल, रोमा, इस टाइप में इंडिया में टोमेटो का खेती होता है। उसके ऊपर डिपेंड करता है आपका फलों के ऊपर, आपका सब्जी के ऊपर, किस टाइप का खेती है, किस टाइप का मिट्टी है। तो normally 5 types of tomato India में अवेलेबल है।
और ये जो मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये हाइब्रिड टमाटो है जो मैं आपको दिखाया इस टाइप से। पकने में ऐसा होता है, अभी कच्चे में ऐसा दिखा रहा है। इसका जो आउटर कवर है ये बहुत ज़्यादा कड़क होता है, ओपन जगह में रहने में भी आपको प्रॉब्लम नहीं होता है। इसमें जो होता है वो vitamin C, vitamin C, vitamin K, lycopene, potassium, calcium भरपूर मात्रा में रहता है टोमेटो के अंदर। कच्चा होगा तो ज़्यादा रहेगा, पकेगा थोड़ा सा डिफरेंस होगा, लेकिन रहेगा वही सी और के, पोटासियम ये बहुत ज़्यादा रहता है। इन, इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी गुण रहता है, एंटीऑक्सीडेंट रहता है और एंटी एजिंग जो एज के लिए बहुत फायदेमंद है, ये सभी गुण भरपूर मात्रा में पाया जाता है। जो टोमेटो मैं अभी आपको सामने दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये खेती में ये हाइब्रिड जो रेड टेक करके जो टोमेटो का प्रजाति है, उसी प्रजाति यहाँ खेत है जो पूरा हरा कलर का टमाटो आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये प्रजाति से एक बार मैं बताऊंगा। ये तो नॉर्मल हमारा सब्जी के लिए, सलाद के लिए, पेट भराने के लिए यूज किया जाता है टोमेटो, जिसका अलग-अलग जगह में अलग-अलग नाम से भी पुकारा जाता है। लेकिन दोस्तों इसका आयुर्वेदिक गुण भी इतना हजारों में है, आप सुनोगे तो थक जाओगे। आयुर्वेदिक जितना ये सलाद के लिए अच्छा है, सब्जी के लिए अच्छा है, दूसरा कुछ सूप बनाने के लिए अच्छा है, चटनी बनाने के लिए अच्छा है, वैसा ही इसका आयुर्वेदिक गुण भी हजारों में है। दोस्तों सुबह खाली पेट में इस टोमेटो का जूस पी लिया जाए तो कम से कम 20 से 30 बीमारी आपका शरीर से ऐसा ही खत्म हो जाएगा। 20 से 30 बीमारी ऐसा ही खत्म हो जाएगा। सुबह सुबह खाली पेट में सिर्फ टोमेटो का जूस पीना है। पक्का में ले लीजिए या कच्चा में ले लीजिए। <clears throat> बच्चों का एक बहुत बड़ा बीमारी होता है, बच्चे खाता तो है लेकिन वो सूख जाता है, लगता है धीरे धीरे हिलने लगता है, आवाज में हिलने लगता है। ये जो सूखा होने वाला बीमारी है, इससे बच्चों को अच्छा तंदुरुस्त ताजा रखना है तो सुबह छोटा बच्चे को टोमेटो का जूस पिलाइए, महीने भर के अंदर उसका शरीर ताजापन आ जाएगा, कमजोरी टोटली खत्म हो जाएगा। बच्चों को मानसिक एवं शारीरिक विकास के लिए एक रामबाण दवाई है जो आयुर्वेद में बोल के गया है। बच्चों को मानसिक और शारीरिक दोनों बॉडी को हेल्दी एवं ब्रेन को तेज करना है, एक रामबाण दवाई है जो टोमेटो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। ये टोमेटो है जो बहुत रामबाण दवाई है।
दोस्तों, वेट लॉस करना है, आपका बॉडी का वेट बहुत ज़्यादा है, हाइट के हिसाब से, उम्र के हिसाब से बॉडी लॉस करना है। आजकल छोटा छोटा बच्चा आपने देखा होगा जी वो ज़्यादा फैट होते जा रहा है। इस फैट को कम करना है, एकमात्र रामबाण दवाई है, वो है टोमेटो। किसी भी कारण आपको पर डे कम से कम 100 से 200 ग्राम टोमेटो खिलाना है। इसे कच्चा में खिलाइए, सैलड के थ्रू खिलाइए, जूस बना के पिलाइए, सब्जी के साथ। 100 से 200 ग्राम टोमेटो कोई भी फैटी बॉडी के अंदर जाएगा तो उसका ऑटोमेटिक महीने भर के अंदर उसको रिजल्ट सामने आ जाएगा। गठिया है, जॉइंट पेन का प्रॉब्लम है, गठिया का प्रॉब्लम है, इसमें रामबाण दवाई है, वो है टोमेटो। कारण है इसके अंदर जो विटामिन सी है, ये एक हड्डी के लिए रामबाण दवाई है विटामिन सी। जो विटामिन सी होने के वजह से इसके अंदर इतना बेनिफिट मिलता है, आपका कोई भी जॉइंट पेन है तो आपको बहुत जल्दी से जल्दी आपको रिलैक्स लेके आ जाता है। प्रेग्नेंट वोमेन होता है, उसके लिए सबसे पहला जरूरत होता है वो विटामिन सी। जो प्रेग्नेंट वोमेन है, गर्भवती महिला है, उसके लिए एकमात्र रामबाण दवाई है। उसको जरूरत होता है सबसे पहले विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन सी। इसमें दोनों न्यूट्रिशन भरपूर मात्रा में रहता है टोमेटो, जिसके वजह से हमको खटाई लगता है, वो है विटामिन सी। इसको पिलाया जाए रोज 100 ग्राम तो वो बेबी भी सुस्त रहेगा और माँ भी उतना ही सुस्त रहेगा। जो आपको आदर्श जो प्रॉब्लम होना चाहिए मतलब उस टाइम में, उसमें से वो छुटकारा उसको मिलते रहेगा। दूसरा नंबर है पेट के कीड़ा। पेट का प्रॉब्लम हर किसी का होता है, किसी ना कारण किसी का कीड़ा का प्रॉब्लम है, पेट में दर्द है, किसी दूसरा में दर्द है, इससे आपको छुटकारा पाना है। एक टोमेटो एक रामबाण दवाई है जो आयुर्वेद शास्त्रों में लिखा हुआ है। टोमेटो रोज खाइए, आपका शरीर, आपका पेट के अंदर जितना भी टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम है, पेट दर्द कर रहा है तो वो टोमेटो जूस के साथ काली मिर्च मिक्स करके उबाल लीजिए, पेस्ट जूस बना लीजिए, उसके बाद लीजिए तो आपका पेट का दर्द 100% खत्म हो जाएगा। निखार ले आना है, स्किन में निखार ले आना है, ताजा ले आना है, तो ये जो टोमेटो है इसको पेस्ट बना लीजिए और 2-4 दिन, सिर्फ 2-4 दिन सुबह शाम पेस्ट को लगा दीजिए तो आपका अंदर ऑटोमेटिक निखार ऑटोमेटिक ही आ जाएगा। डायबिटीज का प्रॉब्लम है, एक रामबाण दवाई है। डायबिटीज का प्रॉब्लम आज के दिन में इंडिया में जबरदस्त बढ़ते जा रहा है। शुगर का हर 60% इंसान के अंदर ये बीमारी दिन के दिन देखते जा रहा है, जो शुगर का प्रॉब्लम है, शुगर का प्रॉब्लम है, डायबिटीज का प्रॉब्लम है। इससे आपको छुटकारा पाना है। कारण क्या है, आजकल जो इंसान है काम तो दिन भर करता रहता है, लेकिन मेहनत काम धीरे धीरे कम होते जा रहा है। कंप्यूटराइज काम, ऑफिस में बैठ के काम करना दिन के दिन बढ़ते जा रहा है। इस वजह से धीरे धीरे शुगर का परसेंटेज उतना ही बढ़ते जा रहा है जितना होना चाहिए। इससे छुटकारा पाना है तो टोमेटो किसी भी कंडीशन में सैलड के थ्रू ले लीजिए, जूस के थ्रू ले लीजिए, कच्चा ले लीजिए, जैसा भी है आपका शरीर के अंदर टोमेटो जाएगा तो आपका डायबिटीज खत्म होगा। आपका आंखों में प्रॉब्लम है, आंखों का रोशनी धीरे धीरे कम होते जा रहा है, आपका एज के हिसाब से वो होना चाहिए वो नहीं है, तो आपको रामबाण दवाई है। हड्डी का प्रॉब्लम, कैंसर से छुटकारा पाना है तो एक नंबर रामबाण दवाई है। हाई बीपी है, आप परेशान है, आपका बीपी इतना हाई है जिसकी वजह से आप परेशान है, कैसे कंट्रोल, कुछ भी काम करना है, सीढ़ी में चढ़ना है, ऊपर नीचे होना है, आप परेशान हो जाते हो, चढ़ नहीं पाते हो, ये बीपी का परेशानी है। ये बीपी से छुटकारा पाना है, एकमात्र रामबाण दवाई है जो आयुर्वेद शास्त्रों में बार बार बोला गया है। टोमेटो से इतना सस्ता में इतना अच्छा दवाई और कहाँ भी नहीं मिलेगा। जो मेरा पास है मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। एक से एक दवाई है, एक से एक जानकारी है, जो मेरा चैनल vanasapati DaDa, जिसके माध्यम से मैं रोज एक ना एक जानकारी आपका घर का पड़ोस में है, आपका घर खेती में है, आपको जानकारी पहुंचाने का कोशिश कर रहा हूँ। दोस्तों टोमेटो सभी ने खाया है, सभी ने देखा है, बस मेरा कुछ जानकारी था, बताऊं तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। मेरा उद्देश्य ज़्यादा नहीं है, जितना इंसान के लिए ज़रूरत है, मुझे जितना लगा है उस हिसाब से मैं आपको बताने की कोशिश किया। कच्चा टोमेटो, पक्का टोमेटो और ये उसका पौधे, एक खेत में बैठा हूँ, इसको दिखाने की कोशिश किया। दोस्तों मेरा ये जानकारी आपको अच्छा लगे जरूर सब्सक्राइब करके, लाइक करके, कमेंट करके किसी हालत से बताइए तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। मेरा काम करने का जो मनोबल है वो बढ़ते रहेगा। सिर्फ आपका एक लाइक, एक कमेंट का इंतजार है। अच्छा लगे तो जरूर कमेंट करें। धन्यवाद, धन्यवाद।